तो हेलो दोस्तों कैसे हुआ आप तो आपका स्वागत है विट्टू विजन के ब्लॉग में जी हाँ तो आज मैं आपको एक और धार्मी के स्थल में लेके चलने वाला हूँ जिसका नाम है कचनार सिटी जैसे तो जबलपूर के अगर आप हैं तो आपको ये पता ही होगा कि क कचनार सिटी किसलिए प्रसिद्ध है यहां का बादावरन यहां के लोग बहुत ही अच्छे है तो दोस्तों विनावक्त जाए किजिए आज की करते हैं वीडियो शुरू तो यह जो आप रास्ता देख रहे हैं यह हमारे कचनार सिटी के अंदर जाने का रास्ता है जो हमार पास और पैदल चलना है क्योंकि आज महासिवरात्री है तो आज के दिन काफी भीड़ रहती है और कोविड के टाइम है क्योंकि कोविड ओल्रमुस्ट खतम ही हो चुका लेकिन फिर भी सब्धानी वरतना बहुत जरूरी है इसलिए थोड़ा सा महाल टाइट है यहां का चल चलते हैं सामने आप देखी रहे हैं भव्य प्रतिमा जो हमारे सामने श्री भूले नाथ महादेव की है कितनी सुन्दर और विशाल है इसकी लंबाई 76 फिट उची है और इसे 2004 में बनाया गया था लेकिन काम शुरू होते होते और सारी सुविधाओं को मद्दे नजर रखते हुए इसे पब्लिकली 2006 को खोला गया था यह मद्द प्रदेश का सबसे जाना माना मंदिर है तो दोस्तों आप यह सूच रहे होगे कि इतनी बड़ी प्रतिमा है उनके नीचे क्या है तो मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि इसके नीचे एक गुफ़ा बनाया गया है जी हाँ और यहाँ पे हमारे भुले ना प्राणा फोन है और उस समय मेरे पास इस फोन के लाबा कोई फोन नहीं था इसलिए मैनेज कर लेना यार यह सामने आंटी सबको मना कर रही है क्योंकि यहां पे कोविट के टाइम चलो रहा था इसलिए मैडम ने मना कर दिया जादा फिर लगाना भी नहीं है यहां पे हमें एक यग है यग शाला जिसे बोलते हैं और यहां पे पूझा अर्जिना का काम और नर्यल तोने का भी काम यहीं होता है यह महुट यहां आप चलके जाते हैं अज चलो चलिए तो भोले नात के जब सामने आप देक रहे हैं हमारे नंदी महराज के दर्शन होते हैं और यह सामने हमारे ठीक बिल्कुल भोले नात के फ्रेंट अफ सामने हैं बहुत ही अच्छी प्रदिमा बनाए गई है यह अब दोस्तों यहां तक आ गए हो तो हमें भी देख लो हमारी मुम्री हम भोग आए कर्णार के आप है और बॉलक जोड़े हैं इसमेंज में बहुत सारी नोइस हैं तो कि आप ले प्रचान है इसलिए इसमें बहुत सारी नॉइस है जो कि आप देखे परशान हो जाए नियुकि यहां पे सैना जक्तर का गाना जो था संकर चोडारे यही पर शूट हुआ था हमारे भोले नाथ यही पर दिखाए गए तो उस समय साथ भोले नाथ जी का कलर तो बदामी कलर था पीछे पढ़ लाते हैं लोग पूरी गई है रिजह नहीं पता में हमें लोग कहा गई है और सारी जनता आती है अब यहाँ पर भीड जादा बढ़ रही है इसलिए यहाँ पर आंटी लोग ने सब को मना कर दिया है क्योंकि जादा भीड़ा कर लगाएंगे तो दिक्कत ही होनी है क्योंकि कोविट का टाइम चल रहा है और यहाँ थोड़ा से दर्शन कर लीजे क्योंकि यहाँ पर एक से अगी किस स्टेचिव लगाए गई है अभी आम नहीं पता मुझे किसके किसी स्टेचिव है लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पर बैठेने का अपिस्थान मना था लेकिन कोविट के बज़े से यहाँ अगी सब्दक्रप लेए इसलिए यहाँ पर बल्ली से बान दिया गया लेकिन यहाँ पर आंटी देखू बली नाग के अंदर चली गई जैसे जैसे समय बीत रहा है यहाँ पे भीड़ बढ़ रही है क्योंकि भीड़ इसलिए बढ़ रही है एक साल के पाद लौड़ाउन खुला था इस वज़े से यहाँ भीड़ भारी पढ़ रही है और यहाँ के लोग नहीं मान रहे हैं सेक्यूर्टी गाड़ को मजबूरी में आकर यहाँ के लोगों को बाहर निकालने के लिए बोला जा आए और यहाँ पे आंटी सीटिया मार के सब बाहर करते हैं अंटी भगा रही है हम लों को मार मार के प्रेंडा लेकर भगारी सब्सक्राइब चलो मम्मी अब लोगा तर्तन करने आएगी तकालो पाल नहीं बेड़ जादा बढ़ने के कारण यहाँ पे जादा स्रेधालू नहीं रूख सकते क्योंकि कोविट का भी टाइम चल रहा है इसलिए यहाँ तक ही दर्शन हमने करवा पाया आपको और अकर वीडियो पसंद आई हो तो आप लाइक करना है और सब्सक्राइब कर देना है हमा जाएंगे फिर किसी दिन और जाये भूलनात मेरी वीडियो का तो बेसिकली मैं यहाँ पर यही कह रहा हूँ कि मुझे आकर यहाँ पर बहुत अच्छा लगा और जाने का टाइम हो गया है इसलिए मुझे जाना पड़ रहा है बाइबाइबाइ टाटा तो यह थे कचनार सिटी के दर्शन और अब हम लोग निकल रहे हैं अपनी घर की ओर और यह है एक सिट गेट यहाँ पर हम लोग अपनी चपल थे उड़ेंगे कहां रखती है क्योंगी हम लोग ने चपली स्टेंड में नहीं लगाए थे यह एक चपल वहाँ तो इक चपल यह ऐसे करके चपल बच जाती है और पैसे भी बच जाते हैं तो वाईमा तो चपल पहन की आ रहाय जान बूछ़ें असले हैं अच्टोरी हो जार्य तो जुको टैंसर में 3 शाल पुरानी चपल रगड़रा हूं तर्हिनित यहां पर यहां पर और कैसा लागा साही है चले यह एक्सिट गेड़ है आज हम लोग एक्सिट हो रहे हैं हमनी हमारी आज गोरी गोरी दिख रही है कि अधर अधर लागी स्टैंड में इधर से इधर से इधर से इधर से और विष्णु जी भी उपर बैठे हैं संगर जी पारवती जय गोले तुम लोग इधर ही रुकना है मैं आ रहा हूं गाड़ी लेकर हर जगा स्टैंड का नाटक हो गया पहले यहां स्टैंड नहीं लगता था लेकिन आव यहां स्टैंड के लिए भी पैसे तेना पड़ेगा अब बात नहीं है अब यह बार बारी ब्लर मार देता है भी खराब लगता है यहां जूला जूले पहले पुछ नहीं रहा है दस साल पहले लोग छोटे थे आठीन की आसमें ते तब लोग आये थी यह इस्टैंड फेड़ी लेने जा रहा हूं अपनी कपड़ा भी ऐसी आप करते हैं और आगर आपको वीडियो अगर सही लगी हो दिएगा थैंक्स पर वाचिंग तुट पाई चलिए चलते हैं हर हर महादेव